हेलो फ्रेंड्स, कैसे हो आप सब? आशा करती हूँ स्वस्थ होंगे, अच्छे होंगे, मजे में होंगे और पॉजिटिव फील कर रहे होंगे। आपको हमेशा पॉजिटिव फील करना है क्योंकि एक पॉजिटिव आपके लाइफ में सौ गुना पॉजिटिविटी अट्रैक्ट करता है, राइट। और आज के इस रीडिंग में हम देखेंगे आपके पर्सन की current feelings आपके लिए, इस वक्त क्या सोच रहे हैं, क्या फील कर रहे हैं, आपसे क्या बात करना चाहते हैं, ठीक है। ऑब्स्टेकल्स भी चेक करेंगे। चैनल पर नहीं हो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। इस वक्त इस वीडियो को लाइक कर दीजिए। लाइक करने से एनर्जीज एक्सचेंज हो जाती है। अगर आपको आपकी Personal Reading करानी है, स्क्रीन पे दिए गए नंबर पे व्हाट्सएप पे मैसेज कर सकते हो, वहाँ पे आपको डिटेल्स मिल जाएगी कॉल कैसे बुक करनी है, ठीक है। एंजल्स, क्रिस्टल्स, ब्रेसलेट, क्रिस्टल्स या क्रिस्टल्स के जो भी प्रोडक्ट्स लेने हैं सेम नंबर पे कांटेक्ट करना है, ठीक है। गाइड करिए यूनिवर्स, इनके रिश्ते की करंट सिचुएशन बताइए। मेरे व्यूअर्स के लिए रिलेशनशिप की करंट सिचुएशन क्या है, इनके रिश्ते की करंट सिचुएशन डेथ के एनर्जीज है, ट्रांसफॉर्मेशन पीरियड से आप गुजर रहे हो, पिछले एक या दो साल से no contact situation में हो, या तो दो साल से सिर्फ लड़ाई झगड़ा नेगेटिव एनर्जीज बन रही है। शादी को लेकर लड़ाई झगड़ा है, आपके पर्सन ने आपको कमिटमेंट दिया था शादी का, लेकिन उस कमिटमेंट को निभाया नहीं है और, और ये पर्सन किसी और से शादी कर चुके हैं या तो करने वाले हैं। और करंट एनर्जीज में अगर बात हो भी रही है तो शादी को लेकर लड़ाई झगड़े की एनर्जीज ही बन रही है। आपको इंतजार है इस रिश्ते में रीबर्थ का, लेकिन आपके पर्सन के साइड से जो कि डेथ वाली एनर्जीज आपको दी जा रही है। रिलेशनशिप खत्म है, अब इनको आपके पास नहीं आना है, आप प्लीज इनको माफ कर दीजिए, ये किसी और से शादी कर रहे हैं अपने घर वालों की वजह से, ये पर्सन ने आपको धोखा दे दिया है, ठीक है। आपने इस पर्सन के लिए बहुत कुछ किया है, आपने इस रिश्ते के लिए बहुत कुछ किया है, आपने किसी की कोई बात नहीं सुनी आपके पर्सन के लिए, क्योंकि ये पर्सन आपके विश फुलफिलमेंट थे। आपने इनसे इतना प्यार किया और इस पर्सन ने आपको इतना तोड़ा है, इतना आपको मतलब तकलीफ दी है, इतना आपको खून के आंसू रुलाया है कि आज आपको इस पर्सन से प्यार करने का पछतावा हो रहा है। कहीं ना कहीं लग रहा है आपका reunion होगा, ये आएगा, बात करेगा आपसे, आपको अपनाएगा। आपने इस पर्सन से अनकंडीशनल love किया था, तो क्या आपकी यही सजा थी? अनकंडीशनल love के बदले आपको धोखा ही मिलने वाला था, तो क्यों आप यूनिवर्स से पूछते हुए दिखाई दे रहे हो? और कहीं ना कहीं यकीन है कि आपके साथ जस्टिस जरूर होगा, आपके पर्सन को आपके पास वापस आना ही पड़ेगा, ठीक है। इस पर्सन की मूव ऑन की एनर्जीज है और आपका दिल कहता है कि ये आपके बिना जी नहीं पाएगा, इनको आपके पास वापस आना ही पड़ेगा। ये खींचा चला आएगा आपके पास और इस रिश्ते का रीबर्थ होगा। या आपके रिश्ते की करंट एनर्जीज है। गाइड करिए यूनिवर्स, इनके पर्सन की current feelings क्या है मेरे व्यूअर्स के लिए, जो मेरे व्यूअर्स सोच रहे हैं। इनके पर्सन जो इनको इस तरह से रूड एनर्जीज दे रहे हैं, इनसे दूर जा रहे हैं, किसी और के साथ शादी करना चाहते हैं, मेरे व्यूअर्स को धोखा देते हुए दिखाई दे रहे हैं करंट में।
इनके पार्टनर की करंट एनर्जीज क्या है, इस वक्त की फीलिंग्स। यस, ये पर्सन आपसे कम्युनिकेट करना चाहते हैं, ये पर्सन आपसे बहुत प्यार करते हैं, हीरोपंत की एनर्जीज है, ट्रू जेन्युइन love है, लॉयल एनर्जीज है, दिल से आपसे शादी करना चाहते हैं। अगर इन्होंने आपको प्रॉमिस किया था, कमिटमेंट दिया था, इन्होंने आपके लिए बहुत बहुत लड़ा है अपने घर वालों के सामने, अपने घर वालों के सामने जैसे कि रोए हैं आपके लिए बहुत, मतलब इनको जो जो करना पड़े आपको अपनाने के लिए आपके पर्सन ने सब कुछ ट्राई कर लिया, लेकिन इनके घर वाले तस्ते मस्त नहीं हुए। इनके घर वाले अपने डिसीजन पे फिक्स थे कि चाहे जो हो जाए, लेकिन ये इनको आपसे शादी करने नहीं देंगे, ठीक है। आपके, आप जैसे नाराज हो आपके पर्सन से, आप फाइव ऑफ कप्स की एनर्जीज आपके साइड से थी कि आपको रिग्रेट है इस पर्सन से प्यार करने का, आपके पर्सन को भी रिग्रेट है कि ये आपके बिना खुश नहीं है, आपको धोखा देने का रिग्रेट इनको भी है, ये भी आपके बिना सैड एनर्जीज में है और इस वक्त सिर्फ और सिर्फ पास्ट की बातों में अटके हुए हैं, पास्ट की नेगेटिव बातों को दिमाग में चला रहे हैं। आप, आपको किया हुआ कमिटमेंट, आपको दिया हुआ प्रॉमिस, आपके साथ देखे सपने, बिताया हुआ अच्छा टाइम, रोमांटिक टाइम, आपके पर्सन इस वक्त बैठे बैठे याद कर रहे हैं। सब कुछ आपके पर्सन अपनी जिंदगी में फिर से चाहते हैं, ये फिर से मैनिफेस्ट करना चाहते हैं, लेकिन ऐसा मैनिफेस्ट होगा ऐसा इनको लगता नहीं है। ये खुश नहीं है आपके बिना, आपको नाराज कर कर, आपको रूड एनर्जीज देकर, आपका दिल दुखाकर ये कभी भी खुश रह ही नहीं सकते। इनको आपके साथ जस्टिस करना है और ये आपके साथ जस्टिस करके ही अपने साथ जस्टिस कर सकते हैं। ये एनर्जीज आपके पर्सन को करंट में फील हो रही है और इसी वजह से ये करंट एनर्जीज में अगर आपके पर्सन का शादी हो चुका है, उस शादी से निकलना चाहते हैं क्योंकि वो अपने घर वालों के मर्जी से इन्होंने करी थी। और अगर आप अपने पर्सन से जब मिले थे, आपके पर्सन पहले से शादीशुदा थे, फिर भी आपके पर्सन उस थर्ड पार्टी से निकलने के लिए अपना दिमाग लगा रहे हैं। ये आपकी शादी मैनिफेस्ट कर रहे हैं क्योंकि आपको धोखा देकर ये पर्सन अपनी जिंदगी में बहुत ज्यादा सैड एनर्जीज में है। अब ये आपके साथ जस्टिस करना चाहते हैं, ये खुद के साथ जस्टिस करना चाहते हैं और अब ये थर्ड पार्टी के साथ भी जस्टिस करना चाहते हैं, ठीक है। अब ये जो भी डिसीजन लेने वाले हैं, जो भी डिसीजन इन्होंने ले लिया है अपने आप में, इन्होंने जो सोचा है उस डिसीजन से आप सबके साथ जस्टिस होगा, ठीक है। आप तीनों की जिंदगी जो खराब हो रही है, अब आपके पर्सन अब ऐसा नहीं होने देंगे, ठीक है। ये क्या इनकी एनर्जीज में है कि ये डिजर्व करते हैं खुश रहना आपके साथ, आप डिजर्व करते हो इनके साथ खुश रहना, और थर्ड पार्टी भी अपने हक की खुशी डिजर्व करती है। तो थर्ड पार्टी को भी कैसे खुश करना है या उनके साथ कैसे जस्टिस करना है, ये भी आपके पर्सन ने सोच लिया है, ठीक है। लेकिन जब भी ये पर्सन आपसे बात करेंगे, आपको उनके एनर्जीज में धोखाधड़ी नहीं, सिर्फ अपने लिए जस्टिस फील होगा। आपके पर्सन ने ये दिमाग लगाया है, ठीक है। कट करिए यूनिवर्स।
इस वक्त अगर इनके पर्सन इनसे जस्टिस करना चाहते हैं तो करंट में ऑब्स्टेकल क्या है? क्या है ऑब्स्टेकल? अगर ये जस्टिस करना चाहते हैं तो ऑब्स्टेकल क्या है? ऑब्स्टेकल में है, इनको लग रहा है कि अभी तो ये लौट रहे हैं आपके साथ जस्टिस करने के लिए, लेकिन उस टाइम का क्या जब इन्होंने आपको रुलाया, ये जो नेगेटिव पास्ट इन्होंने आपको दिया, आपको खून के आंसू रुलाए हैं, तो अब जो दिमाग में इनका आइडिया आ रहा है सबके साथ जस्टिस करने का, क्या आप उस आइडिया से सेटिस्फाइड होगे? क्या आप अब इनके ऊपर भरोसा करोगे? क्या आप इनको ये तकलीफ माफ करोगे जो इन्होंने आपका दिल तोड़ा है? क्या आप इस तकलीफ को भूल पाओगे? क्या आप कभी भी इस थर्ड पार्टी को अपने दिमाग से निकाल पाओगे जो आपके पर्सन ने आपको रिजेक्ट कर कर स्वीकार किया उसको? ये ओवर थिंकिंग करना, बार बार सोचते रहना और ये सोच सोच कर फिर आपके लिए एफर्ट्स नहीं लगाना, ये सबसे बड़ा ऑब्स्टेकल है आपके पर्सन का। ये खुद ही सोच रहे हैं, पहले तो ये गिल्ट में है जो इन्होंने किया है, है और इनको लगता है कि अगर इन्हीं को इतनी तकलीफ हो रही है आपको ये पेन देने के बाद, तो आपके साथ तो ये हुआ है, आपको तो रोना पड़ा है, तो फिर आप इस पर्सन की एनर्जीज को कैसे माफ कर सकते हो? ये जो भी अपना नया आइडिया लेकर आपके पास आ रहे हैं, आप कैसे उनके हाँ में हाँ मिला सकते हो? आप क्यों उनको सपोर्ट करोगे? ये सोचना, आपके रिएक्शन को सोचना, आप क्या बोल सकते हो, या तो आप इनको झगड़ा कर सकते हो, आप इनके ऊपर चिल्ला सकते हो, ये सिर्फ सोचते रहना, यही आपके रिश्ते का सबसे बड़ा ऑब्स्टेकल है। ठीक है, गाइड करिए यूनिवर्स। इस वक्त कुछ भी पॉजिटिव्स में क्या है इनके रिश्ते में? इस वक्त इनके रिश्ते में कुछ भी पॉजिटिव्स में क्या है? पॉजिटिव्स में क्या है? कुछ भी करंट में इनके रिश्ते में इस वक्त की कुछ भी पॉजिटिव एनर्जीज क्या है इनके रिश्ते की? पॉजिटिव्स में है कि आपके पर्सन ने आपको चुन लिया है और आपके पास आने का प्लान बना रहे हैं और अब इनको किसी से कोई मतलब नहीं है। ये एक पॉजिटिव एनर्जीज है आपके लिए इस रिश्ते में। ठीक है, इस वक्त इस रिश्ते में कुछ भी नेगेटिव्स में क्या है? इस वक्त इस रिश्ते में कुछ भी नेगेटिव्स में क्या है? नेगेटिव्स में क्या है इस रिश्ते में करंट में? नेगेटिव्स में है कि आपके पर्सन के अंदर स्ट्रेंथ होने के बावजूद ये स्ट्रेंथ लगाते नहीं है, ये स्ट्रेंथ दिखाते नहीं है, ये जैसे कि आपके बारे में सिर्फ सोचते रहते हैं, लेकिन रिएक्शन को सोचकर और आप ऐसे करोगे ये बोलोगे, या तो अपने घर वालों के रिएक्शंस को सोचकर कि मैं ऐसे करूंगा तो ये होगा वो होगा, तो ये सिर्फ सोचने से बेटर है कि अगर ये हिम्मत दिखाए और जो दिल में है वो करे, तो फिर ये सब कुछ अपोजिट हो जाएगा, ये पर्सन आपको अपनाएंगे और आप दोनों का reunion भी हो जाएगा। करंट में स्ट्रेंथ की कमी है और यही आपके रिश्ते के नेगेटिव एनर्जीज है। तो गाइड करिए यूनिवर्स, ऐसी एनर्जीज में मेरे व्यूअर्स को क्या करना चाहिए? अगर इनको लगता है ना कि आप भी ऐसा कर सकते हो, कुछ इनको डांट सकते हो, झगड़ा कर सकते हो, तो ठीक है, कोई बात नहीं, करती हो तो करने दे, मैं एक बार बात कर तो लूं, इतना डेयरिंग तो इनको दिखाना चाहिए ना, तो ऐसा करते नहीं है। सिर्फ सोच में, ओवर थिंकिंग में ये अपने एक्शंस को डिले करते रहते हैं। गाइड करिए यूनिवर्स, इनके पर्सन की स्ट्रेंथ कब तक बढ़ेगी, ये मेरी व्यूअर्स के लिए कब तक एक्शन लेंगे, ये मेरी व्यूअर्स से कब तक बात करेंगे, ये आपसे कब तक बात करेंगे। सडन आएगा, ठीक है, कुछ लोगों को दो हफ्ते, कुछ लोगों को दो महीने आपके लव लाइफ में सडन चेंज आने वाला है, सडनली पॉजिटिव चेंज आने वाला है, ठीक है, सब कुछ बदलने वाला है, बहुत जल्दी खुशियां आ रही है, किस्मत आते थे लवर से reunion हंड्रेड परसेंट आपके रिश्ते में, ठीक है। तो जो है आपके पर्सन ने आज तक तो आपको बहुत रूड एनर्जीज दी है, लेकिन अब इस रूड एनर्जीज के लिए आपके लव रिलेशनशिप में कोई जगह नहीं रहेगी, ठीक है। बस आपको कंफ्यूज नहीं होना है। आपने डिवाइन पे सरेंडर कर दिया है और डिवाइन ने ही आपको, आप, आपने डिवाइन पे सरेंडर कर दिया था अब तक आपके लव रिलेशनशिप को, और डिवाइन की मर्जी से ही अब आपकी किस्मत में सब कुछ बदलने वाला है। अब आपकी लव लाइफ में, अब आपकी लव लाइफ में डिवाइन टाइमिंग आ चुका है, reunion का टाइमिंग आ चुका है, ठीक है। सिर्फ और सिर्फ दो हफ्ते और कुछ लोगों के लिए दो महीने लगेंगे, reunion हंड्रेड परसेंट है, ठीक है। तो ऐसी एनर्जीज में हम आपके लिए एंजल गाइडेंस भी देख लेते हैं करंट पे एंजल्स क्या कहना चाहेंगे। गाइड करिए यूनिवर्स, ये जो भी एनर्जीज आई है ऐसी एनर्जीज में करंट में मेरे व्यूअर्स के लिए एंजल गाइडेंस क्या है, ऐसी एनर्जीज में करंट में मेरे व्यूअर्स के लिए एंजल गाइडेंस क्या है। यस, करंट में आपको कहा जा रहा है अगर आपकी जिंदगी में कोई थर्ड पर्सन एंटर करने की कोशिश कर रहा है जो कि, अ, शादी के लिए, प्यार के लिए, तो आपको उनसे बचने के लिए कहा जा रहा है, ठीक है, क्योंकि आपके साथ बहुत बड़ा धोखा होने वाला है। धोखे से बचो और आपके पर्सन आपसे बात करेंगे, आपका दिल नहीं करेगा उनके ऊपर ट्रस्ट करने का, लेकिन आपको अपने प्यार पे भरोसा करने की जरूरत है। हंड्रेड परसेंट इस रिश्ते में कंप्लीशन आने वाला है, हंड्रेड परसेंट इस रिश्ते में कंप्लीशन के लिए ही आपके पर्सन आ रहे हैं। तो अपना ओवर थिंकिंग से बचो और आपके पर्सन के ऊपर ट्रस्ट करके इस रिश्ते में आगे बढ़ो। नए रिश्ते में जाने के लिए या तो किसी और नए पर्सन से दोस्ती करने के लिए भी आपको यहाँ पे मना किया जा रहा है, ठीक है। धोखाधड़ी होने के चांसेस स्ट्रांग है। तो यस, यही है रीडिंग। अगर रीडिंग रेजोनेट है वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। अगर आपको आपकी Personal Reading करानी है, स्क्रीन पे दिए गए नंबर पर व्हाट्सएप पे मैसेज कर सकते हो, वहां पे आपको डिटेल्स मिल जाएगी कॉल कैसे बुक करनी है, ठीक है। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।